Welcome to our channel C S Engineering Gyan. आज के digital electronics के ट्यूटोरियल में हम लोग देखेंगे eight ratio one mux. Eight ratio one mux आप कैसे क्रिएट करेंगे, तो इसे पहले तो हम प्रॉपर वे में देखेंगे, फिर हम लोग फोर रेशियो वन का यूज करके एट रेशियो वन मक्स भी क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग अगर मक्स की बात करते हैं तो सबसे पहले आपको इसका block diagram की बात करनी है। तो block diagram आप बनाएंगे। Block diagram इसमें देखिए आपके एट इनपुट है और आपके वन आउटपुट इसमें जनरेट होगा। तो Block diagram की हम लोग बात करते हैं तो एट इनपुट आपके होने हैं one two three four five six seven and eight, यानी आप इसको राइट अप कर सकते हैं A zero, A one, A two, A three, A four, A five, A six and A seven, और एक आपका आउटपुट इसमें जनरेट होना है वाई। ये आपका क्या है, आउटपुट है, ये आपके इनपुट है। एंड आप सिलेक्शन लाइन की हम लोग बात करते हैं, अगर आप एट रेशियो वन की बात करें तो टू की पावर एन रेशियो वन, तो टू की पावर, जब आप टू की पावर में इसको निकालेंगे टू की पावर थ्री रेशियो वन कर सकते हैं, टू टू जा फोर टू जा एट, तो यहाँ पर एन कितना जनरेट हो रहा है आपका थ्री, तो इसमें जो सिलेक्शन लाइन आपकी कितनी हो जाएंगी वो हो जाएंगी थ्री। तो इसमें तीन आपकी सिलेक्शन लाइन जनरेट होंगी जिसको आप S naught, S one and S two denote करते हैं, और ये आपका है एट रेशियो वन मक्स का block diagram. इस टाइप से आप क्रिएट करेंगे इसका block diagram. ये तो हो गया इसका block diagram. Block diagram के बाद हम लोग बात करते हैं इसकी Truth Table की। तो अब नेक्स्ट हम लोग क्रिएट करेंगे इसकी truth table. Truth table mainly deal करता है आपका सिलेक्शन लाइन से, तो जितनी आपकी सिलेक्शन लाइन होगी उसके अकॉर्डिंग आपका आउटपुट जो है वो जनरेट होगा। अब हम लोग बात करते हैं इसकी Truth Table की। आप डिजाइन करेंगे इसकी truth table and truth table mainly deal करता है आपका सिलेक्शन लाइन से। तो आप इनपुट एंड आउटपुट पे डिपेंड करेंगे। सबसे पहले आपका यहाँ पर आएगा इनपुट और एक आपका आउटपुट है। इनपुट लाइन आपकी डिनोट होती है S naught, S one and S two से। थ्री सिलेक्शन लाइन है क्योंकि, और इन तीनों पे ही आपका आउटपुट जो है वो डिपेंड करेगा। एंड वाई आपका क्या है, आउटपुट है। तो सिलेक्शन लाइन के अकॉर्डिंग आप वैल्यू लिख दीजिए zero one zero one zero one and zero one, eight हो गई आपकी double zero double one double zero and double one, then four zero and four one. And output की आप बात करेंगे तो ये A zero, A one, A two, A three, A four, A five, A six and A seven आपका जनरेट होगा। तो इस टाइप से आप क्या करेंगे, इसका ये Truth Table आपका इसका जनरेट होगा। Truth Table के बाद अब इसकी Logical expression की हम लोग बात करते हैं। Logical expression Logical expression की बात करेंगे तो y आपका कैसे डिनोट हो रहा है। Y की अगर आप बात करें, देखिए ए नॉट का बार आपका जब तीनों बार में है तो आप डायरेक्ट यहाँ पर लिख सकते हैं A naught S two bar S one bar S naught bar plus दूसरा देखिए ए वन जब आपका एस not proper है और ये दोनों बार में है तो A one S two bar S one bar S naught plus A two, A two में आपका S one bar, S one proper value है, एस टू का बार है, S one and S naught bar है। प्लस ए थ्री की बात करेंगे तो आपका केवल A three S two bar में है and S one and S naught आपकी प्रॉपर वैल्यू है ए थ्री। ए फोर में देखिए प्लस क्या कर देंगे आप, A four S two and S one bar S naught bar हो जाएगा फोर। फिफ्थ की बात करते हैं, ये दोनों एक्टिव में है और ये आपका बार में है, plus A five S two S one bar S naught plus A six, A six में देखिए आपका क्या है, ये दोनों प्रॉपर है, ये बार में है आपका S two S one S naught bar and last आपका ए सेवन की बात करेंगे तो S two S one S naught, ये तीनों आपके इस टाइप से रिप्रेजेंट करेगा। तो ये इसका क्या है, logical expression है। इसके बाद आप लोग हम लोग बात करते हैं आप इसके block diagram की, सॉरी लॉजिकल Diagram. अब आप इसके लॉजिकल Diagram की बात करते हैं। लॉजिकल Diagram आपका कैसे बनेगा, इसमें लॉजिकल Diagram के लिए आपके पास तीन इनपुट है, S naught, S one and S two. देखिए यही आपके इनपुट रहेंगे एंड इनका नॉट आप कर दीजिए, ये हो जाएगा आपका एस टू का बार, इसमें नॉट लगा दीजिए, ये हो जाएगा एस वन का बार एंड इसमें भी आप नॉट लगा दीजिए, ये हो जाएगा आपका एस not का बार। तो पहली वैल्यू देखिए क्या है, तीनों बार में आपकी ये वैल्यू, ये वैल्यू, ये वैल्यू आपकी बार में आएगी एंड इसके साथ ए नॉट है, तो यहाँ पर ए नॉट को आप डिनोट कर देंगे, ये एंडिंग हो जाएगी, तो ये आ जाएगा A naught S two bar S one bar S naught bar. दूसरी वैल्यू देखिए A two and S two S one bar में है, S two S one bar में है, एस not proper value है और यहाँ पर आपका हो जाएगा ए वन एंड ये तीनों आपके किस में है, एंड के साथ है, तो यह हो जाएगा आपका A one S two bar S one bar S naught. इसी तरीके से आपका थर्ड वाला है A two and S two, देखिए एस टू बार में है, एस वन प्रॉपर वैल्यू है एंड एस not भी आपका बार में है। इसके अलावा यहाँ पर क्या है, ए टू है, इन तीनों को आप एंड से डिनोट करेंगे तो यह आ जाएगा आपका A two S two bar S one S naught bar. Same A three के लिए आप काम करिए, ए थ्री में आपका एस टू बार में है एंड ये दोनों आपकी प्रॉपर वैल्यू है, ये भी प्रॉपर आएगी, ये भी प्रॉपर आएगी एंड इसके आगे आपका ए थ्री आप डिनोट कर देंगे और ये भी क्या हो जाएगा, एंड हो जाएगा। इसी टाइप से आप अदर को भी डिनोट करेंगे और लास्ट में आपको इन सबको क्या कर देना है, इन सब की आपको ऑरिंग कर देनी है और करके आपका जो रिजल्ट जनरेट होगा वो यही आपका आउटपुट जो है वो जनरेट होगा। तो इस टाइप से आप इसका logical expression जो है वो डिजाइन करेंगे। तो आगे आप कर लीजिएगा, सेम ही आपको लिखना है, केवल आपको बार वाली कंडीशन को अटैच करना है एंड से और लास्ट में आपको सभी को और कर देना है। तो ये आपका एट रेशियो वन MUX था। Thank you student.